So guys hi tech Pintu में फिर से एक नए वीडियो के साथ आप लोग का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो गाइस हाल ही में मैंने एक बैग जो है फाइनेंस करवाया है पल्सर का। तो पल्सर को जो फाइनेंस करवाया तो आप कोई भी bike finence पे लेना चाहते हो, पल्सर हो, अपाची हो, हीरो होंडा हो, ग्लैमर हो या कोई भी bike आप लेना चाहते हो, सभी के लिए कंडीशन एक ही होता है। आपको डॉक्यूमेंट में क्या क्या रिक्वायरमेंट होगी, आपको डाउन पेमेंट कितना करना पड़ेगा, साथ में आपको पर मंथली कितना जमा करना पड़ेगा और किसके ऊपर ये डिपेंड होता है। तो इस वीडियो में मैं ए टू जेड जानकारी आपको देने वाला हूं। तो इस वीडियो को आपको स्टेप बाय स्टेप इन तक देखना होगा। साथ में अगर चैनल से अगर पहली बार आप विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कीजिए, क्योंकि मैं टेक से रिलेटेड वीडियो हमेशा आपके लिए लाता रहता हूँ। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस सबसे पहले आपको डॉक्यूमेंट से रूबरू करा देता हूँ कि आपको डॉक्यूमेंट क्या क्या रिक्वायरमेंट होगी, साथ में ईएमआई कॉस्ट जो है कैसे फाइंड की जाती है कि ईएमआई कॉस्ट आपको कितना लगना है पर मंथ का और कितना एक्स्ट्रा पैसा लग जाएंगे, इंटरेस्ट कितना लगेगा, सारी जानकारी आपको देने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सो सबसे पहले आइडेंटिटी प्रूफ में आधार कार्ड आपको लिया जाएगा। आधार कार्ड, इसके बाद अगर आपके पास ऑप्शन है ड्राइविंग लाइसेंस का तो ड्राइविंग लाइसेंस आप लगा सकते हो। ड्राइविंग लाइसेंस, इसके अलावा अगर वोटर आईडी कार्ड है आपके पास तो वोटर आईडी कार्ड भी आप लगा सकते हो, ठीक है। इसके अलावा अगर पासपोर्ट है आपके साथ तो पासपोर्ट भी यूज़ कर सकते हो आइडेंटिटी प्रूफ में। इसके बाद पैन कार्ड, तो देखिए आपको आधार कार्ड है और पैन कार्ड है, ये दोनों आपको हंड्रेड परसेंट ही लिया जाएगा, ये दोनों जो है कंपलसरी है, ये दोनों आपको लेना ही है। इसके बाद ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, वोटर आईडी कार्ड हो गया, पासपोर्ट हो गया, ये तीनों है ऑप्शनल। अगर आपके पास कोई चीज़ नहीं है तो यहाँ पे आप लगा सकते हो। इसके अलावा हम पासपोर्ट साइज की फोटो की बात कर ले तो पहले चार लिया जाता था, लेकिन अब जो है छः लिया जा रहा है, ठीक है। पासपोर्ट साइज का फोटो आपको छः ले जाना है। इसके अलावा बैंक स्टेटमेंट की बात करें तो आपको क्या करना है, लास्ट थ्री मंथ का आपको बैंक का स्टेटमेंट निकलवाना होगा। अगर आपको लग रहा है कि मैंने लास्ट थ्री मंथ में ट्रांजैक्शन अच्छा खासा नहीं किया है तो आप लास्ट सिक्स मंथ का जो है बैंक का स्टेटमेंट निकलवा लीजिए और दे सकते हैं। इसके बाद अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयमेंट है या तो आप क्या कोई बिजनेस कर रहा है तो यहाँ पे अगर कोई कंपनी में अगर जॉब कर रहे हैं तो आप सैलरी स्लिप यहाँ पे लगा सकते हो, इससे प्रोसेसिंग जो है काफ़ी अच्छी और काफ़ी जल्दी हो जाएगी, ठीक है। इसके अलावा अगर आईटीआर फाइल कॉपी है तो वो भी लगा सकते हो। अगर आप जीएसटी फाइल करते हो तो जीएसटी अगर फाइल करते हो, अगर वो कॉपी आप लगा दिया तो बहुत जल्दी आपको प्रोसेस जो है हो जाएगी। अगर ये चीज़ आपके पास नहीं भी है तो आप आधार कार्ड, इसके बाद पैन कार्ड, इसके बाद आपको फोटो ले जाना है, बैंक का स्टेटमेंट होगा वो आपको लगा के आप ले सकते हो, ठीक है। ये चार ही डॉक्यूमेंट का आपका रिक्वायरमेंट होगी अगर आपका सिविल स्कोर थोड़ा सा अच्छा है तो। अब ये बात कर लेते हैं कि सिविल स्कोर कितना होना चाहिए। कम से कम 600 अगर सिविल स्कोर रहता है तो आसानी तरीके से यहाँ पे फाइनेंस आप करवा पाते हो। अगर आपके जो सिविल स्कोर है वो कितना है, 700 से ज़्यादा है तो इस इजी तरीके से आपका जो है फाइनेंस बहुत जल्दी हो जाएगी। तो सभी का सिविल स्कोर लगभग 600 के आसपास होता ही है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है, एक बार ट्राई कर सकते हो, ठीक है। तो मुझे इतनी डॉक्यूमेंट की ज़रूरत होती है किसी भी बैंक को फाइनेंस कराने के लिए। अगर आपके पास आधार कार्ड है, पासपोर्ट है नहीं है तो चलेगा, वोटर आईडी कार्ड नहीं है तो चलेगा, और ड्राइविंग लाइसेंस भी नहीं है तो चलेगा। तो आपको आधार कार्ड, पैन कार्ड और छः फोटो और बैंक का स्टेटमेंट। ये चारों चीज़ अगर आपके पास है तो आप इजी तरीके से कहीं से डीलर से बात करके आप bike को फाइनेंस करवा सकते हो। तो चलिए अब हम emi कॉस्ट को कैसे फाइंड कर पाते हैं, किसी भी bike का जो डाउन पेमेंट कितना बनता है, कितने मंथ तक आप ले सकते हैं, कितना इंटरेस्ट लग जाएगा, कितना एक्स्ट्रा पैसा लग जाएगा, सारी जानकारी आपको मोबाइल के स्क्रीन पे ले चलते हैं, वहाँ पे फाइंड करके आपको दिखाते हैं। सो गाइस आप जो भी bike लेना चाहते हैं तो सिंपल सा आपको bike का नाम यहाँ पे टाइप करना है। इसके बाद bike on loan आपको लिख के सर्च कर लेना। तो सिंपल सा मैं अपाची टाइप कर दिया हूँ, इसके बाद bike on loan कर दिया हूँ, इसके बाद मैं सर्च कर लेता हूँ उसे। आपको सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद यहाँ पे देखिए तो ये आपको यहाँ पे सेकंड ऑप्शन मिलेगा आपको, यहाँ पे देखिए सेकंड वेबसाइट मिलेगा डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट bike देखो डॉट कॉम। तो सिंपल सा आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना होगा, ठीक है। तो bike देखो डॉट कॉम के हम क्या करते हैं, क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे फाइनेंस ऑफर वगैरह भी देख सकते हैं यहाँ पे। और देखिए यहाँ पे थोड़ा सा हम ओपन करके यहाँ आ चुके हैं। आने के बाद यहाँ पे थोड़ी सी प्राइस की बात कर ले तो एक लाख नौ हज़ार से लेके एक लाख बारह हज़ार के आसपास यहाँ पे इसकी प्राइस पड़ रही है, ठीक है। ये अपाची का है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ से हम देखते हैं आपको ब्रांड यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा। टीवीएस का चाहिए तो टीवीएस का, बजाज का, हीरो का, होंडा का, जो भी आए यहाँ पे यमाहा यमाहा आपको मिल जाएगा। यहाँ पे बहुत सारे ब्रांड मिल जाएंगे, जिस भी ब्रांड का आपको चाहिए यहाँ से बैक तो उस सर्च कर सकते हैं, ठीक है। तो मुझे टीवीएस का चाहिए, जिसे हीरो का चाहिए तो हीरो पे सिलेक्ट करना, तो मैं टीवीएस यहाँ पे ब्रांड सेलेक्ट कर देता हूँ। इसके बाद मॉडल आपको जो भी चाहिए यहाँ पे मॉडल देख सकते हैं, अपाची का जो भी मॉडल है यहाँ पे देखने को आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो मान लीजिए मुझे अपाची का 160 चाहिए तो सिंपल सा अपाची आरटीआर 160 में कर दे रहा हूँ। इसके बाद वेरिएंट में आपको आ जाना है, वेरिएंट आपको चाहिए रियल डिस्क चाहिए, फ्रंट डिस्क चाहिए, तो मैं सिंपल सा रियल डिस्क ही रहने देता हूँ। तो यहाँ से रियल डिस्क मैंने टाइप कर दिया। इसके बाद नीचे आ जाना है, यहाँ पे देखिए डाउन पेमेंट, सिंपल सा आपको यहाँ पे डाउन पेमेंट देखने को मिल जाएगा। सबसे फर्स्ट पेमेंट डाउन पेमेंट, तो आप क्या कीजिए कम से कम थर्टी परसेंट आपको डाउन पेमेंट कर लेना है, उससे भी कम भी कर सकते हैं, लेकिन ये होगा कम करने से आपको इंटरेस्ट जो है काफ़ी ज़्यादा लग जाता है। तो आप डाउन पेमेंट क्या करें, थोड़ा सा कर ले, कम से कम फिफ्टी के आसपास मैं इसका डाउन पेमेंट कर दे रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं फिफ्टी के आसपास डाउन पेमेंट कर दे रहा हूँ, ठीक है। जब मैंने 50 के आसपास डाउन पेमेंट कर दिया है तो यहाँ पे देखिए लोन अमाउंट कितना बच रहा है, नीचे में देखिए अस्सी हज़ार पाँच सौ तिरासी रुपये मेरा जो है लोन अमाउंट बच गया, ठीक है। और इसी पे आपको इंटरेस्ट लगना है और इसी पे आपको पर मंथ का emi कॉस्ट बनना है। आप देखिए यार छत्तीस मंथ तक है ना, अगर मान लो कि मैं चौबीस मंथ तक जमा करता हूँ, यहाँ पे देखिए थोड़ा सा नीचे आते हैं, यहाँ पे देखिए अगर मैं तीन साल के लिए ले रहा हूँ तो डाउन पेमेंट मैंने पचास हज़ार कर दिया, तीन साल के लिए रहा हूँ तो यहाँ पे दो हज़ार पाँच सौ नवासी रुपये आपको है पर मंथ का पे करना पड़ेगा। जैसे मान लो कि मुझे अगर बारह मतलब सॉरी यहाँ पे मैं एक ईयर में ही चाहता हूँ कंप्लीट कर लूँ, एक ईयर में करेंगे तो हमको सात हज़ार तिहत्तर रुपये आपको क्या करना पर मंथ यहाँ पे जमा करना पड़ेगा। जैसे मुझे दो साल के लिए चाहिए तो सिंपल सा चौबीस पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे दो साल के लिए देखिए कितना बन रहा है पर मंथ का, तीन हज़ार सात सौ सात रुपये आपको मिल रहा है, ठीक है। जैसे मान लो मुझे दो साल के लिए चाहिए तो मैं सिंपल सा इस पर रहने देता हूँ, डाउन पेमेंट कितना कर दिया मैंने, पचास हज़ार कर दिया, ठीक है। इसकी जो ऑन रोड प्राइस है कितनी हो रही है, एक लाख तीस हज़ार पाँच सौ तिरासी रुपये इसकी रोड प्राइस बन रही है। आपका जो टोटल लोन अमाउंट कितना बच गया, अगर आपने पचास हज़ार लोन जमा कर दिया है, पहले डाउन पेमेंट कर दिया है सॉरी, इसके बाद तो लोन अमाउंट आपका अस्सी हज़ार पाँच सौ तिरासी रुपये बच गया। इसके बाद आपको जो अमाउंट कितना पे करना पड़ेगा, अट्ठासी हज़ार नौ सौ अड़सठ रुपये। आपको एक्स्ट्रा पैसा कितना लग जाएगा, आठ हज़ार तीन सौ पचासी रुपये आपको एक्स्ट्रा पैसा लग जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप पूरी जानकारी यहाँ से ले सकते हो। डाउन पेमेंट आपको और भी करना है तो और भी कर सकते हो। तो और अगर करता है, जैसे मान लो कि मुझे मैं नब्बे के आसपास इसका डाउन पेमेंट कर दे रहा हूँ, नब्बे अगर हज़ार मैंने डाउन पेमेंट कर दिया तो देखिए आपका जो एक्स्ट्रा पैसा है चार हज़ार दो सौ पच्चीस रुपये एक्स्ट्रा लग रहा है आप, ठीक है। यहाँ पे अमाउंट आपको कितना बच जाता है, चौवालीस हज़ार आठ सौ आठ रुपये आपको अमाउंट बच जा रहा है। टोटल जो लोन अमाउंट है वो चालीस हज़ार है। इसके बाद यहाँ पे आपको नीचे में आना, नीचे में देखिए तो अठारह सौ सड़सठ रुपये आपको पर मंथ आपको जमा करना पड़। सब एक दूसरे पे डिपेंड है, आप जिस तरीके से आप करना चाहो वो कर सकते हो। सो गाइस उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगा, और पसंद आए तो एक लाइक करके जाइए, चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं इस तरीके का वीडियो हमेशा आपके लिए लाता रहता हूँ। अगर किसी प्रकार की आपका डाउट हो तो मुझे कमेंट में बताएं, मैं जरूर रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा।